सपा के गढ़ को ढहाने में जुटी BJP निकाय चुनाव के लिए बनाई ये खास रणनीति। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। उत्तर प्रदेश में होने वाले निकाय चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी काफी गंभीर नजर आ रही है। दरअसल माना जा रहा है कि उत्तर प्रदेश का nikay chunav 2024 लोकसभा चुनाव का सेमीफाइनल है। अगर भाजपा ने इसमें अच्छा प्रदर्शन किया तो इसका सकारात्मक संदेश आएगा और लोकसभा चुनाव की राह आसान हो जाएगी। वहीं भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन खराब रहा तो यह BJP के दो 2024 चुनाव के लिए नकारात्मक संदेश जाएगा और विपक्ष इस हार के सहारे उत्तर प्रदेश और केंद्र सरकार को घेरने की कोशिश करेगा। इसी से बचने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने निकाय चुनाव को हर हालत में जीतने की तैयारी कर रखी है। लिहाजा आजमगढ़ तीन नगर पालिका सीटें और तेरह नगर पंचायत सीटों के लिए भारतीय जनता पार्टी ने अलग अलग रणनीति बनाई है। सभी सीटों पर एक एक प्रभारी नियुक्त किया गया है। BJP ने अपने वरिष्ठ नेताओं को ज़िम्मेदारी दी है कि वह नामांकन से लेकर मतदान तक आजमगढ़ में एक एक बूथ पर नज़र रखें। आजमगढ़ के नामांकन के समय सांसद रामपति शास्त्री मौजूद रहे। वहीं उसके बाद चुनाव की ज़िम्मेदारी ज़िले के प्रभारी मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने संभाल रखी है, जो लगातार कार्यकर्ताओं के साथ बैठक कर रहे हैं, जिससे कि कहीं कोई चूक ना रह जाए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की जीत इतनी आसान भी नहीं दिख रही है। समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी को कड़ी टक्कर दे रही है और कुछ सीटों पर निर्दलीय प्रत्याशी भी मज़बूत स्थिति में है। दरअसल भारतीय जनता पार्टी के कुछ कार्यकर्ता जो खुद को प्रत्याशी के रूप में देखते हुए पिछले कुछ समय से काम कर रहे थे, टिकट कटने से वह भी नाराज़ हैं और यह नाराज़गी भी भारतीय जनता पार्टी पर भारी पड़ सकती। वहीं समाजवादी पार्टी लोकसभा उपचुनाव की हार का बदला भारतीय जनता पार्टी से लेना चाहती है। जिस तरह 2022 विधानसभा चुनाव में सपा ने 10 में से 10 विधानसभा सीटें जीती थी, उसी को दोहराते हुए समाजवादी पार्टी दावा कर रही है कि हम आजमगढ़ की सभी निकाय सीटों को जीतेंगे। अब दोनों दलों के दावे कितने सही साबित होते हैं, ये 13 मई को ही साफ़ हो पाएँगे। Bureau report, Trigger Newz.